आज अचनक पिता जी, गाउं से घरा पहुचे मैं तो उन्हें देखकर चौकी गया महीने के आखरी दिन चल रहे हैं और हाथ भी बहुत तंग है बाबा, न जाने क्या मांग बठे बाबा? आप? आईए ना? लगता है बाबा को पैसो की जरूरत आ पड़ी है वरना यहां कौन आने वाला था? इस बार पैसे की समस्रा कुछ जादा ही हो गई है पत्नी की इलाज के लिए भी पूरी दवाया नहीं खरिद पा रहे है अगले मैंने बड़े बेटे का जनम दिन है और उसे भी कपड़े और जूते दिलाने है बाबा को भी अभी आना था? आज ये शांती बड़ी अजीब से लग रही है पत्नी की नजर भी सीदे दिल में चुब रही है और सामने बाबा इतने आराम से खाना खा रहे है यहां मेरी गवराट बढ़ती जा रही है बाबा न जाने क्या बोलने वाले है सोनो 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 बेटा मैं शंकित हों की बाबा कोई न कोई आर्थिक समस्तर लेकर आए है बेटा खेती के काम में घड़ी बेर की फुस्तत नहीं मिलती इस वकत काम का बहुच जोर है रात की गाड़ी से वापस सला जाऊँगा तीन मेने से तुम्हारा फोन नहीं आया लेकिन कोई बात नहीं मैं जानता हूँ तुम परिशान रहते हो तब ही ऐसा करते हो रख लो लेकिन बाबा रख लो तुम्हारे काम आएंगे इस साल धान के पसल बहुत अच्छी हुई है और गाओं में कोई दिक्कत भी नहीं है तुम बहुत कमजोर लग रहे हो डंग से खाया पिया करो और भुका भी ध्यान रखा करो बाबा तो मेरे परिवार के लिए कितना सूचते है और मैं उनके बारे में क्या सूच बैठा तरस आता है मुझे अपनी सूच पर सच में माबाब तो भगवान होते है ले लो रख लो बहुत बड़े हो गयो क्या नहीं तो बाबा कभी कभी हमारे समझने में बहुत भड़ी गल्टी हो जाती है माबाप कभी गलत नहीं होते है बच्पन में मुझे स्कूल भीजने के पहले बाबा मेरी जेम में अठेने डाल दिया करते थे पर तब मेरी नजरे आज की तरह जुकी नहीं होती थी दोस्तों एक बात हमेशे धान रखें माबाप अपने बच्चों पर बोज हो जकते हैं बच्चे माबाप पर कभी बोज नहीं होते हैं अजरे बच्चे माबाप पर दोस्तों